आए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर का अपना last numerical, that is numerical number 8। Find the current and power dissipated in each resistance of the circuit shown in figure. आपके सामने एक फिगर नजर आ रही है, इसके अंदर बहुत सारे रेजिस्टेंस हैं, इन सब रेजिस्टेंस के अंदर से गुजरने वाला करंट और इसके अलावा हमने पावर को फाइंड आउट करना है। हम सबसे पहले एक करंट एज्यूम कर लेंगे लूप का, हम कहते हैं लेट्स से वो इस डायरेक्शन में है, तो अगर हमने इसका इस डायरेक्शन में लिया तो दूसरे का भी हमारे पास यही डायरेक्शन होगी करंट की। इसको मैं आई वन और इसको मैं आई टू कह दूंगा और बाकी रेजिस्टेंसेस को मैं नाम दे देता हूँ। ये मेरे पास आर वन है, ये मेरे पास आर टू है, ये मेरे पास आर थ्री है, ये मेरे पास आर फोर है और ये मेरे पास आर फाइव है और ये मेरे पास आर सिक्स है। ठीक है जी। और इसमें ई, ये हमारे पास ई वन है और जो हमारे पास दूसरा है ये हमारे पास ई टू है। ये हमारे पास गिवन डेटा था। अब इस गिवन डेटा के ज़रिए मैं पहले लूप वन की इक्वेशन बनाऊंगा, फिर लूप टू की, और उन दोनों इक्वेशंस को साइमल्टेनियसली सॉल्व करके इसके करंट्स को फाइंड करूंगा और फिर उन करंट्स के ज़रिए मैं ईच रेजिस्टेंस में से गुजरने वाले करंट को फाइंड आउट कर लूँगा और फिर जब मेरे पास करंट आ जाएगा तो मैं ईजिली इसमें से पावर डिसिपेटेड को फाइंड आउट कर सकता हूँ। तो सबसे पहले स्टार्ट लेते हैं हम अपने लूप वन की इक्वेशन का। अब लूप वन की इक्वेशन देखें तो करंट मेरा पॉजिटिव साइड से निकल रहा है, यानी कि ई वन मेरे पास पॉजिटिव है। सबसे पहले आ गया ई वन, इसको मैं लूप वन कह देता हूँ, ई वन आ गया। अब उसके बाद मेरे पास आर वन में जा रहा है तो मैं एक्स को माइनस कर दूंगा और ये मेरे पास हो जाएगा I one into R one. अब मेरे पास आर टू में जा रहा है, साइन मेरे पास माइनस का ही आएगा और मैं इसमें करंट की डायरेक्शन लिखूंगा, वो मैं लिखूंगा I one minus I two. आपको समझ आ रहा होगा, ये हमने लास्ट न्यूमेरिकल में भी किरचॉफ्स लॉ के यही किया था। और आर टू, और हमारे पास लास्ट जो इसमें है रेजिस्टेंस वो आर थ्री है, यानी कि minus I into R three और ये आई वन है इज इक्वल टू ज़ीरो। अब मैं इनकी वैल्यूज़ को पुट इन करने लगा हूँ, तो ये हो जाएगा six minus I one. R one कितना है बच्चों, मेरे पास वन है तो मैं वन को नहीं लिख रहा। I one minus I two, I one minus I two ऐसे ही आ जाएगा, I one minus I two ऐसे ही आ जाएगा और आर टू की जगह मैं लिख दूंगा टू और I one R three, R three one है तो ये मैं इसको आई वन लिख देता हूँ। ठीक है जी। अब क्या है, सिक्स जो है इधर आके जीरो की जगह पे आएगा तो ये माइनस सिक्स हो जाएगा और मेरे पास रिमेनिंग क्या हो जाएगा, माइनस आई वन माइनस ये two into I one, minus minus plus होता है तो plus two into I two और ये minus I one is equal to minus six. अब ये minus I one minus two I one minus three I one और माइनस थ्री आई वन और minus I one minus four I one plus two I two is equal to minus six. अब इनमें से हम अगर माइनस टू को कॉमन ले लें तो मेरे पास आ जाएगा टू आई वन माइनस, हाँ, minus I two is equal to plus three. ये आपको समझ आया होगा मैंने क्या किया कि जैसे इसमें से माइनस टू को कॉमन ले लिया और मेरे पास आखिरी इक्वेशन ये आ गई two I one minus I two is equal to three. ये मेरे पास इक्वेशन नंबर वन आ गई। अब मैं इक्वेशन नंबर टू की तरफ जाने लगा। इक्वेशन नंबर टू में भी जो मेरे पास करंट की डायरेक्शन थी वो सेम थी और करंट की डायरेक्शन सेम होने की वजह से हमारे पास जो ई टू है ना उसके साथ मैं माइनस साइन लगाना पड़ेगा क्योंकि करंट मेरा नेगेटिव साइन से निकल रहा है। तो मैं अपनी इक्वेशन लिखने लगा हूँ that is minus E two, ये मेरे पास आ गया लूप टू माइनस ई टू।
अब उसके बाद आर सिक्स में गया है, आर सिक्स में गया तो मेरे पास करंट इसमें आई टू है, तो minus I two into R six. अब मेरे पास आर टू में जा रहा है तो ये आएगा माइनस, अब हमारे पास आ जाएगा I two minus I one और आर टू। और फिर मेरे पास आर फोर में गया तो मैं लिखूंगा minus into I two into R four. और फिर इसके अलावा आर फाइव है तो आर फाइव में भी हमारे पास जो करंट है उसके साथ माइनस लिखूंगा, minus I two into R five is equal to zero. अब ये मेरे पास सेकंड की वो आ गई। अब मैं इनके अंदर जस्ट वैल्यूज पुट इन करता हूँ तो आर सिक्स को देखें तो आर सिक्स हमारे पास वन है तो मैं उसको ऐसे लिख दूंगा, तो ई टू की जगह मैं लिख दूंगा माइनस टेन आई, और इसके अलावा जो आई टू है वो आई टू ही आएगा क्योंकि आर सिक्स जो है मेरे पास वन थी, माइनस यहाँ पे I two minus I one और आर टू जो है वो मेरे पास टू है तो मैं इसको टू लिख देता हूँ, और आर फोर, आर फोर मेरे पास वन है तो मैं इसको भी ऐसे as it is minus I two लिख देता हूँ, और आर फाइव मेरे पास टू है तो ये आ जाएगा minus two I two is equal to zero. ये माइनस टेन जो इधर आके राइट हैंड साइड पे प्लस टेन हो जाएगा। अ, मैं ऐसा करता हूँ इस इक्वेशन को अपनी नेक्स्ट स्लाइड पे लिखता हूँ और आपको इसको ताकि हमारे पास क्लियर हो जाए। सबसे पहले हम इसी के इज इक्वल टू पे टेन लिख देते हैं और यहाँ पे जो माइनस आई टू है ये वाला टू जो है इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, फिर क्या होगा आए देखते हैं। ये हमारे पास आएगा सबसे पहले minus I two minus two I two minus two I two और plus two I one plus two I one और माइनस आई टू और minus two I two, minus I two और माइनस टू आई टू। अगर आप इसको देखें तो आपको आइडिया होगा कि इसमें आई टू और आई वन आपस में ऐड हो रहे हैं। आई टू कितने हमारे पास देखें, माइनस आई टू और माइनस टू आई टू, ये हमारे पास बनता है minus three I two, minus three I two और ये माइनस आई टू हमारे पास बनता है माइनस फोर और माइनस फोर और माइनस टू कितना होता है हमारे पास माइनस सिक्स आई टू, क्या आ जाएगा माइनस सिक्स आई टू और हमारे पास plus two I one is equal to ten. अब ये जो है इसमें से हम क्या चीज़ कॉमन ले सकते हैं, लेट से मैं किसमें कहता हूँ हम लोग माइनस टू को कॉमन ले लें, या हाँ माइनस टू को कॉमन ले लें तो हमारे पास ये आ जाएगा जी three I two minus I one और ये माइनस फाइव। ये आपके पास दूसरी इक्वेशन आ गई, that is very very important. ये हमारे पास दो इक्वेशन आ गई, एक पहली आ गई और दूसरी आ गई। अब अगर हम देखें अपनी पहली इक्वेशन को तो मेरे पास पहली इक्वेशन थी टू आई वन में और दूसरी इक्वेशन है खाली आई वन में और ये माइनस में है। तो ऐसा करते हैं हम इस सेकंड इक्वेशन को अपने ऊपर वाली फॉर्मेट में ही लिखा रहने देते हैं, ये जो इस फॉर्म में लिखी हुई थी, हम इसको और सिंप्लीफाई नहीं करते। इससे होगा क्या कि हमारे पास सॉल्व करने में आसानी हो जाएगी। ठीक है, मैं इसको इक्वेशन नंबर टू कह देता हूँ। तो हम क्या करते हैं, जस्ट ऐड करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं, क्योंकि ये टू आई वन प्लस में और ये भी हमारे पास टू आई वन प्लस में। ठीक है, तो हम इसको लिख देते हैं दूसरे फॉर्म में two I one minus six I two is equal to ten. ये हमारे पास पहली ये वाली आ गई इक्वेशन और इसके पीछे है हमारे पास two I one minus I two, two I one minus I two is equal to three. अब अगर देखें तो आपके पास टू आई वन और टू आई वन सेम है और इसको हम माइनस करने के लिए इनके सारे साइंस को चेंज कर देंगे। हम ऐसा करते हैं, इधर भी माइनस लगाते हैं, इसको प्लस कर देते हैं और ये माइनस, तो मेरे पास टू आई वन और टू आई वन कैंसिल हो जाएंगे। अब सिक्स आई वन माइनस जो था ये माइनस में और नीचे वाला प्लस में है, तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास माइनस फाइव आई टू। ठीक है जी, हम इसको लिख लेंगे माइनस फाइव आई टू और टेन माइनस थ्री क्या होता है हमारे पास सेवन, तो आई टू क्या आ जाएगा मेरे पास माइनस सेवन ओवर फाइव। ये आप देख लिया आपने कि आई टू हमने निकाल लिया माइनस सेवन ओवर फाइव, या हम इसको माइनस वन पॉइंट फोर एम्पेयर भी कह सकते हैं। I two is equal to minus one point four amperes. अब आई टू मेरे पास निकल आया, मैं आई टू के जरिए आई वन कैसे निकालूंगा, तो मैं किसी भी इक्वेशन में पुट कर सकता हूँ। लेट्स से मैं इस सेकंड इक्वेशन में पुट कर देता हूँ, तो यहाँ से मैं आई टू आई वन के साथ निकाल two I one is equal to ten plus six I two, और मैं इनकी वैल्यूज़ को पुट करता हूँ ten plus six into I two की जगह मैं लिख देता हूँ वन पॉइंट फोर, और ये टू जो है नीचे आके डिवाइड हो जाएगा, आई वन आ जाएगा और मेरे पास टू नीचे आके डिवाइड होगा। तो हम इसको लिख देते हैं न्यूमरेटर में, अ, ten plus, अ, six into one point four और डिनोमिनेटर में मेरे पास है टू, तो ये हमारे पास आ जाता है ज़ीरो पॉइंट एट एम्पेयर्स, यानी कि जो मेरे पास आई वन है वो equal to zero point eight ampere आ जाएगा। अब आई टू मेरे पास वन पॉइंट फोर है और आई, अ, वन जो है वो मेरे पास ज़ीरो पॉइंट एट एम्पेयर्स है। अब मेरे पास दो करंट्स आ चुके हैं। अब मैंने इन दोनों करंट्स के ज़रिए उनके इंडिविजुअल करंट्स निकालने हैं, R one, R two up to R six तक, और इसके अलावा पावर डिसिपेटेड निकालनी है। तो सबसे पहले मैं करंट निकालता हूँ। करंट थ्रू ईच रेजिस्टेंस का हम लोग एक हेडिंग बना लेते हैं, current through each resistance, through each resistance. तो सबसे पहले मैं अगर आर वन की बात करूँ तो आर वन में क्या होगा मेरे पास, I one into R one. तो आई वन मेरे पास कितना है, ज़ीरो पॉइंट एट इंटू उसके जो अंदर हमारे पास, ऐसा करता हूँ मैं यहाँ पे जस्ट लिखता हूँ कि आर वन है और आर वन में जो है करंट आपको पता है क्या है, जो करंट है वही उसमें से गुजरा है, I one into R one. ठीक है, आई वन में गुजारा, जबकि सिर्फ आर टू में जो ना, आर टू में मेरे पास I one minus I two है, तो बाकी सब में जो उनका करंट है वही होंगे। तो मैं लिख देता हूँ आर वन के अंदर जो मेरे पास करंट है वो है zero point eight ampere. R two, R two में मेरे पास कितना है, आर टू में हमारे पास था I one minus I two, यानी कि zero point eight minus minus one point four, तो ये मेरे पास कितना आ जाएगा टू पॉइंट टू एम्पेयर। तो आर टू का जो मेरे पास करंट है वो आ गया two point two ampere. R three का जो करंट है वो उसमें हमारे पास आई वन ही था, तो that is zero point eight ampere. जबकि आर फोर, आर फाइव और आर सिक्स में मेरे पास तीनों में, अ, आई टू करंट था, तो आर फाइव और आर सिक्स इन तीनों में मेरे पास जो करंट है वो वन पॉइंट फोर एम्पेयर हो जाएगा। ठीक है जी, वन पॉइंट फोर एम्पेयर और वन पॉइंट फोर एम्पेयर्स। तो ये हमने करंट थ्रू ईच रेजिस्टेंस को फाइंड आउट कर लिया। अब है हमारे पास, हमने power dissipated of each resistance को फाइंड आउट करना है। वो हम कैसे करेंगे, आए इनको भी देख लेते हैं।
पावर डिसिपेटेड। सबसे पहले मैं आर वन का निकालता हूँ। आर वन में जो हम पावर निकाल रहे होंगे वो आपको पता है P is equal to I square into R one से निकाल रहे होंगे। आई स्क्वायर है मेरे पास 0.8 और हमारे पास जो आर वन है वो है 1, तो 0.8 का स्क्वायर जो है वो मेरे पास क्या होता है, 0.8 का जो स्क्वायर है वो मेरे पास होता है 0.64, 0.64 वॉट। अच्छा, ये मेरे पास आ गई आर वन की पावर। फिर हमारे पास अब आर टू है। आर टू में मेरे पास करंट आपके सामने है, रेजिस्टेंस आप इसके अंदर पुट इन कर देंगे तो ये पी टू है। पी टू के अंदर करंट क्या है हमारे पास 2.2 का स्क्वायर और आर टू, आर टू की वैल्यू क्या थी मेरे पास, आए उसको देख लेते हैं। आर टू की वैल्यू थी 2 हमारे पास, तो ये मेरे पास आ जाएगा 2, तो 2.2 का स्क्वायर मेरे पास आता है 4.84 और उसको हम 2 से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये आ जाता है मेरे पास 9.68 वॉट। और सिमिलरली आप वन बाय वन करके इन सब के रेजिस्टेंस के ज़रिए इनकी पावर को फाइंड आउट कर लेंगे। मैं पी सिक्स निकाल लेता हूँ और बाकी सब में यही फार्मूला लग रहा है आई स्क्वायर आर, तो हम पी सिक्स निकाल लेते हैं ताकि आपको बाकी भी खुद आप फाइंड आउट कर सकें। तो ये क्या हो जाएगा, आई स्क्वायर, आई स्क्वायर में आ जाएगा मेरे पास 1.4 का स्क्वायर और आर क्या है मेरे पास 6 में, मेरे पास आर सिक्स में है 1, तो मैं इस जगह पे 1 लिख देता हूँ। तो 1.4 का जो स्क्वायर है वो मेरे पास 1.96 वॉट होता है। तो यूँ आप देख सकते हैं कि हमने इंडिविजुअल रेजिस्टेंसेस के करंट भी फाइंड कर लिया और उनमें से जो पावर डिसिपेट हो रही थी उसको भी हमने इजीली फाइंड आउट कर लिया। आई होप आपको ये न्यूमेरिकल अच्छे से समझ आ गया होगा जिसमें हमने किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ को डिटेल में सीखा। हमने सबसे पहले करंट की जो है डायरेक्शन को डिटरमिन किया लूप को, और फिर उन लूप्स में हमने अलहदा अलहदा किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ लगा के करंट की दो इक्वेशंस बनाई और उन करंट की दो इक्वेशंस को साइमल्टेनियसली सॉल्व करके सेपरेटली आई वन और आई टू को फाइंड आउट कर लिया। और उन आई वन और आई टू को फाइंड आउट करने के बाद हमने ईच इंडिविजुअल रेजिस्टेंस के भी करंट को फाइंड आउट करते करते साथ ही हमने power dissipation of each resistance को भी फाइंड आउट कर लिया। और इसी न्यूमेरिकल के साथ हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। See you in the next video with a new chapter. Until then, this is Irtaza from tutoria.pk.